अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ सब बहुत अच्छे होंगे और आप मेरा चैनल देख रहे हैं food and health. आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, ये एक बार आप बनाएंगे तो इसको आप बार बार बनाना चाहेंगे और ये हम सब के फेवरेट फ्रूट मैंगो से बनती है, जो कि बेहद आसानी से और बहुत जल्दी से बन जाती है। तो चलिए हम इसी delicious सी और टेम्पटिंग सी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे प्लीज़ जल्दी से अभी सब्सक्राइब करें। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। इस पुडिंग को बनाने के लिए हमें फोर टेबलस्पून बासमती राइस को एक से दो घंटे के लिए भिगो देना है। जितनी देर आप भिगोएंगे उतना अच्छा रहेगा। उसके बाद आपने एक कुकर में थोड़ा सा घी डालना है, अराउंड वन टीस्पून, और उसमें इस भीगे हुए चावलों को थोड़ा सा भून लेना है दो से तीन मिनट के लिए। जब चावल थोड़े से भुन जाएंगे फिर हम इसमें थोड़ा पानी और थोड़ा मिल्क ऐड करके दो प्रेशर लगाएंगे। ये प्रोसेस हम इसलिए कर रहे हैं ताकि हमारी खीर या पुडिंग बहुत जल्दी से आसानी से बन जाए। इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगे, मेहनत भी बहुत कम लगने वाली है। आप चाहें तो डायरेक्ट मिल्क में डाल के पका सकते हैं जब तक चावल गले, जैसे खीर पकाते हैं, लेकिन इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपकी पुडिंग बहुत जल्दी बनेगी। इस तरह से हमें दो से तीन मिनट ही चावल को भूनना होता है और हम खीर भी बनाते हैं इस तरीके से, इससे हमारी जो खीर है या पुडिंग है इसका टेस्ट बढ़ जाता है। अब बस मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है, थोड़ा सा मिल्क, और मैं इसमें प्रेशर लगाऊंगी। दो प्रेशर लगाने के बाद फिर अपने आप प्रेशर रिलीज़ होने के लिए छोड़ दें। उसके बाद इसकी स्टीम निकालेंगे। उसके बाद हम जब हम इसको देखेंगे तो चावल बहुत अच्छे से पक चुके होंगे और अब हमें करना है इसको बहुत अच्छे से मिक्स। सारा मिल्क इसमें मिलाने से पहले ये ज़रूरी है कि हम चावल को बहुत अच्छे से मैश कर लें। थोड़ा थोड़ा मिल्क ऐड कर सकते हैं, लेकिन पहले हमें चावल को बहुत अच्छे से मिक्स करना है। चाहे तो आप इस तरीके से कर लें किसी बड़े स्पून से, या फिर आप हैंड ब्लेंडर से भी इसको कर सकते हैं। और जब ये स्मूथ हो जाएगा, और जितना ये स्मूथ हो जाएगा चावल, उतना ही इसकी जो कंसिस्टेंसी है बहुत अच्छी क्रीमी बनेगी। अब मैंने सारे चावल को मिक्स करने के बाद एक कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसमें वन लीटर मिल्क मैंने सारा ऐड कर दिया है। तो पहले थोड़ा मिल्क मिलाया है, इसको अच्छे से लम्प फ्री किया है, उसके बाद जो बचा हुआ मिल्क था वो भी सब मिला दिया है। तो यहाँ पे मिल्क की जो टोटल क्वांटिटी है वो वन लीटर है। आप चाहें तो फुल फैट क्रीम मिल्क भी ले सकते हैं या फिर टोन मिल्क भी ले सकते हैं। अब इसको चलाते रहना है और इसको तब तक पकाना है कम से कम बीस पच्चीस मिनट, तब तक ये बहुत अच्छे से थिक हो जाए। और फ्लेवर के लिए इसमें मैंने इलायची पाउडर डाल दिया है और थोड़ा सा इसका टेस्ट और फ्लेवर दोनों को एनहेंस करने के लिए केसर मिल्क भी इसमें अच्छे से मिला दिया है। केसर मिल्क और इलायची पाउडर डालने के बाद इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है और चलाना है। इसको हम पकाते रहेंगे, थोड़ी देर बाद बीस पच्चीस मिनट ये पकेगा और एकदम ठीक हो जाएगा। इतने ये पकता है इतने हम एक प्रिपरेशन कर लेते हैं। ये कुछ नट्स हैं, ये मैंने इसको चॉप करके रख लिया है। उसके बाद ये ठंडा मिल्क है, इसमें मैं मिलाऊंगी दो सैशे मिल्क पाउडर के।
और टू टेबल स्पून भर के कस्टर्ड पाउडर। कस्टर्ड पाउडर मैंने केसर पिस्ता वाला डाला है, आप चाहें तो मैंगो वाला भी डाल सकते हैं या वनीला भी, कोई भी डाल सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लें। इस तरह से कस्टर्ड मिलाने की, मिलाने से जो मिल्क है उसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं बनते हैं और ये एकदम लम्प फ्री हो जाता है। तो इस तरह से पहले मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हम उबलते हुए मिल्क में जो मिक्सचर है हमारा गैस पे उसमें इसको ऐड कर देंगे। और इसको ऐड करने के बाद हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें पुडिंग को कंटिन्यूसली चलाते रहना है, इसको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। मिल्क पाउडर और कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद ये इसकी टेंडेंसी होती है कि बॉटम में स्टिक होने लगता है, तो इसलिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि जब हम इसे ऐड कर दें तो हम कंटिन्यूसली इसको चलाते रहें मिल्क को, इसको बिल्कुल भी छोड़े नहीं, नहीं तो फिर ये बॉटम में स्टिक होना स्टार्ट हो जाता है। तो थोड़ी देर हम इसको चलाएंगे और इसको पकाएंगे। उसके बाद इसमें हम फोर टेबल स्पून शुगर ऐड करेंगे, जो कि बहुत ही ज़्यादा ना मीठा रहेगा और ना ही फीका रहेगा, बहुत अप्रोप्रिएट ये मीठा इसका आएगा। तो आप कम ज़्यादा टेस्ट करके चीनी कर सकते हैं, तो ये तो बिल्कुल ठीक रहेगा। बाकी अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो एक टेबल स्पून और ऐड कर सकते हैं। इसको चलाएंगे थोड़ा सा देर, इसको पकाएंगे। उसके बाद इसमें बेहतरीन कलर लाने के लिए मैंने थोड़ा सा फूड कलर मिला दिया है, येलो। अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और इसके साथ मैंगो एसेंस भी इसमें मैंने दो ड्रॉप डाला है। इसको डालने के बाद इसको थोड़ी देर और पकाएंगे। फूड कलर डालते ही हम देखते हैं कि इसमें बहुत ही अच्छा कलर आ जाता है। अगर आपका मैंगो बहुत ज़्यादा ऑरेंज और डार्क येलो कलर का है तो फिर फूड कलर डालने की ज़रूरत नहीं है। मेरे मैंगो का कलर थोड़ा लाइट है, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर दिया है। अब ये बिल्कुल पक गया है, एकदम तैयार है। इसको ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है, कम से कम पंद्रह बीस मिनट। इतने हम क्या करते हैं, थोड़ा सा मैंगो, एक मीडियम साइज़ का मैंने मैंगो लिया है, इसको पील करके छोटे छोटे पीसेज में कट कर लेना है और इसकी प्यूरी बना लेनी है। जब इसकी प्यूरी बन जाएगी तो फिर हम इसको ठंडा करने के बाद इस पुडिंग में इस प्यूरी को ऐड कर देंगे। तो एक मीडियम साइज़ का मैंगो काफ़ी रहता है, आप चाहें तो ज़्यादा थिक करना है तो दो मैंगो भी ऐड कर सकते हैं या फिर बड़े साइज़ का एक मैंगो ले लीजिए। तो बस इस ये ठंडा होने के बाद ही इसमें ऐड करें, क्योंकि इसमें अगर हम गर्म में मिलाएंगे तो फिर मैंगो की वजह से मैंगो की हल्की सी जो खटास होती है उससे हमारी पुडिंग के फटने के चांसेस हो जाते हैं। तो ठंडा कर लीजिए थोड़ी देर, दस पंद्रह मिनट इसको थोड़ा रूम टेम्परेचर पे ले आइए। उसके बाद इसमें इस तरह से प्यूरी को ऐड कर दीजिए। तो ये हमारी पुडिंग एकदम तैयार है। मुश्किल से आधा घंटा इसको लगता है बनाने में। उसके बाद आप इसको फ्रिज में रख दें थोड़ा ठंडा होने के लिए, तो टाइम से बना लें। अगर आपके गेस्ट आ रहे हैं, आप उनको खिलाना चाहते हैं तो उसके बाद इसको बना करके फ्रिज में रख दें और जैसे ही वो आएँ तो आप इसको ठंडा ठंडा सर्व कर सकते हैं। इसको और अट्रैक्टिव और टेस्टी बनाने के लिए इसमें हम थोड़े से नट्स डालेंगे। इसमें मैंने पहले के कैश्यू लगा दिए, इनको स्प्लिट कर लिया है हाफ में। उसके बाद मैंने थोड़े से बादाम को चॉप किया था, वो ऊपर से डाल दिए हैं इसमें।
और उसके साथ फिर पिस्ते का इसमें गार्निश बहुत अच्छा लगता है। इसको आप किनारों पे इस तरह से सजा दें या फिर आप इसको किसी भी और भी पैटर्न पे डाल सकते हैं। इस पर चेरी डालें या फिर अनारदाना डालें, उससे भी बहुत अच्छा इसमें टेस्ट और इफ़ेक्ट दोनों आएगा। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ इसे अपनों से लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि कोई मेरी रेसिपी वीडियो आपसे मिस ना हो। मेरे चैनल को विज़िट करें, उस पर आपको बहुत सारी रेसिपीज़ मिलेंगी और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching the video. फिर मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ। Till then happy cooking, take care, अल्लाह हाफिज़।